परमवीर चक्र पीवीसी भारत का सर्वोत सेने अलंकरण है क्योंकि युद के दोरान भीरता के विशिष्ट कार को प्रदर्शित करना परमवीर चक्र अंतिम भादुर का पैया के रूप में अनुवात करता है और यह पुरुसकार की उपिस्तिती में सबसे विशिष्ट हेंगे उन वीरों में से एक हमारे फ्लाइंग ऑफिसर निर्मल जी सिंग सेखोन का जनम 17 जुलाई 1943 को पंजाब की लुद्याना जिले के रूरगा गाउं में हुआ था 14 दिसंबर 1971 को श्री नगर इयर फील्ड पर दुश्मन के कृपाण विमान की लहर ने हमला किया था फ्लाइंग ऑफिसर निर्मल जी सिंग सेखोन उस समय रेडी नेश ड्यूटी पर थे हमले के दोरान उडान भरने के प्रयास के नश्वर खत्रे के बावजूत फ्लाइंग ऑफिसर निर्मल जी सिंग सेखोन ने उडान भरी और तुरंत हमला करने वाले सैवरों के एक जोड़े को शामिल किया उस लड़ाई में उन्होंने एक विमान को मार गराया और दूसरे को छतिगरस्ट कर दिया इस समय तक अन्यक रुपार वायुयान उनके पठोर दवाब वाले साथियों की सहेता के लिए आये और फ्लाइंग ऑफिसर दिनमल जी सिंग सेखोन की गनत की संख्या फिर से चार से एक हो गई उनके विमान को सेबर विमानों ने घेर कर मार गराया जिस कारण वे अपना सर्वोचे बलिदान देते हुए वीर गती को प्राथ हो गए स्वरनेम अक्षरों में इतियास के पन्नों पर उनका नाम अनकित हो गया पूरा भारत वर्ष इनके सर्वोचे बलिदान को आज भी तहे दिल से नमन करता है अगर मैं इनके स्थान पर होता तो मैं भी अपने पूरे सहाज और बहादुरी के साथ दुष्मनों से अपना लुहा मनवाता